जय जय हिंद दोस्तों, मैं satish स्वागत करता हूँ आपके channel Exam Practice with satish में। तो आज नई वीडियो लेकर के आया हूँ KVS PEDAGOGY exam की प्रैक्टिस के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं ये क्वेश्चन सीरीज। पहला प्रश्न ये है, पाठ्यचर्या के जो क्षेत्र में शामिल है, एरिया ऑफ करिकुलम इंक्लूड, क्या शामिल है पाठ्यचर्या में? किसी विद्यालय की आंतरिक गतिविधियां, स्कूल की बाहरी गतिविधियां या ये दोनों? तो आपको प्रश्न देखते ही समझ में आ गया होगा कि बोथ ऑफ देम, कि स्कूल करिकुलम में जो आंतरिक गतिविधियां और बाहरी गतिविधियां दोनों शामिल रहती हैं और सिलेबस में केवल टेक्स्ट बुक तक ही सीमित रहता है। पाठ्यक्रम विकास निम्नलिखित अनुक्रम का अनुसरण करता है। आपको बताना है कि स्कूल का जो करिकुलम है वो किसका अनुसरण करता है। तो ये इस, जब कभी बड़े क्वेश्चन आते हैं तो उनको ध्यान से पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत रहती है। मैं इसका आंसर बता देता हूँ कि इसका आंसर है कि आवश्यकताओं का पहले आकलन है, उसके बाद उद्देश्यों का निरूपण, पुस्तकों अनुभवों का चयन और मूल्यांकन। तो ये जो है अनुक्रम है पाठ्यक्रम विकास का, कि जब कोई पाठ्यक्रम बनाया जाता है करिकुलम तो पहले आवश्यकता देखी जाती है, फिर उसके उद्देश्य तय किए जाते हैं, फिर पुस्तक अधिगम अनुभवों का चयन कि कौन सी पुस्तक है कौन से अधिगम, लास्ट में इवेल्युएशन, ये आपको सबको पता होगा, है ना। इसके लिए आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होना काफ़ी ज़रूरी है जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं क्रम वाले, राइट। शिक्षा की डॉल्टन प्रणाली जो है गई है, Dalton system of education was developed by, किसके द्वारा डेवलप किया गया है? ऑप्शन है Maria Montessori, John Dewey, Helen Parkhurst या टी रेमोंट। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हेलेन पार्कहुर्स्ट। ये क्या है? हेलेन पार्कहुर्स्ट इसका सही उत्तर है कि शिक्षा की जो डॉल्टन प्रणाली है वो किसके द्वारा विकसित की गई है? ये पार्कहुर्स्ट के द्वारा सीखी गई है। तो ये जो इसके द्वारा डेवलप की गई है तो ये क्या नाम दिया गया है? डॉल्टन जो है, डॉल्टन प्रयोगशाला योजना के नाम दिया गया था और 1922 में इसको डेवलप किया गया था हेलेन पार्कहर्स्ट के द्वारा। तो ये कौन सी है? प्रयोगशाला योजना डॉल्टन की। अगला बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न इसमें प्रश्न मिसिंग है तो इसको हम लास्ट में कर लेंगे या जब मैं पीडीएफ आपको शेयर कर दूँगा इसमें प्रश्न जो है मेंशन कर दूँगा। विनेटका योजना के तहत, जो विनेटका योजना है, रूढ़िगत शिक्षा के लिए कोई जगह नहीं है, पाठ विधि के लिए कोई जगह नहीं है, no room for the lesson method, classroom teaching के लिए कोई जगह नहीं है, या इनमें से किसी के लिए कोई जगह नहीं है। तो इनमें से ये जो है रूढ़िगत पाठ विधि, कक्षा शिक्षण, इसके लिए कोई जगह नहीं दी गई विनेटका योजना में। और ये जो विकसित की गई थी विनेटका योजना, ये विविध जो रुचियां जो बच्चों की क्या रहती हैं, रुचियां रहती हैं, उनकी क्षमताओं और ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ये विकसित की गई थी। ये जो है जॉन डीवी के कार्य से प्रेरित थे, तभी उन्होंने क्या किया था, विनेटक योजना को विकसित किया था। अधिगम के संबंध में गलत कथन ज्ञात कीजिए। जो अधिगम होता है, लर्निंग होती है, उसके संबंध में गलत कथन क्या है?
अधिगम से व्यवहार में बदलाव आता है, बिल्कुल पता है आपका। अधिगम उद्देश्यपूर्ण और लक्ष्य उन्मुख है। अधिगम जन्म से शुरू होता है, मृत्यु तक बढ़ता है। अधिगम के माध्यम से व्यवहार परिवर्तन जो है अस्थायी होते हैं। तो ये जो असत्य कथन है ये है अधिगम के माध्यम से व्यवहार परिवर्तन अस्थायी होते हैं, क्योंकि व्यवहार परिवर्तन स्थायी हो जाते हैं अधिगम के माध्यम से। ठीक है, ये इसका उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कारकों में से कौन सा सीखने को प्रभावित करता है? विच फैक्टर अफेक्ट लर्निंग? तो छात्रों की रुचि, छात्र का मानसिक स्वास्थ्य, शैक्षणिक रणनीतियां या सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ। तो ये जो है आपको लग ही गया होगा कि ये चार उत्तर इसके सही हैं। जब क्वेश्चन भी पॉजिटिव हो और आसन आंसर में भी चारों पॉजिटिव हो तब चारों विकल्प सही माने जाते हैं, यदि आपके पास ये ऑप्शन हो एक से ज़्यादा विकल्प चुनने का। तो यहाँ पर एक से ज़्यादा विकल्प थे, इसलिए हमने चारों जो है ऑप्शन को सही माना है यहाँ पर। अगला देखते हैं, सामाजिक अधिगम कहा जाता है। ये जो सामाजिक social learning is also called, अनुकूलन के माध्यम से अधिगम, कंडीशनिंग के थ्रू, परीक्षण और त्रुटि अधिगम, ट्रायल एंड एरर लर्निंग, अनुकरण के माध्यम से अधिगम या अंतःदृष्टि विधि। तो ये जो सोशल लर्निंग है वो अनुकरण के माध्यम से होती है हमेशा। जब देख करके जब बच्चा परिवार में रहता है तो वहाँ भी सामाजिक अधिगम होता है, उसके बाद जब विद्यालय में होता है तब भी वो सामाजिक अधिगम सीखता है। तो अनुकरण के माध्यम से अधिगम जो है सामाजिक अधिगम कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अधिगम उद्देश्यों का अर्थ क्या होता है? अधिगम का अनुभव, संक्षिप्त परिणाम, शैक्षिक उपलब्धि या अभिप्रेत अधिगम परिणाम। तो लर्निंग ऑब्जेक्टिव मीन का होता है learning experience, concise outcomes, academic achievement. तो ये नहीं है लर्निंग ऑब्जेक्टिव से, क्या है? इंटेंटेड लर्निंग आउटकम्स, अभिप्रेत जो अधिगम परिणाम है वो किससे संबंध है? अधिगम के उद्देश्यों से संबंधित है। आगे देखते हैं दसवां प्रश्न जो है, इस चरण के दौरान एक अधिगमकर्ता की सहभागिता निष्क्रिय मानी जाती है। तो involvement from a learner is through to be passive during this stage. शाब्दिक अभिग्रहण, भागीदारी, दृश्य शाब्दिक अभिग्रहण या करना, डूइंग। तो निष्क्रिय का मतलब शाब्दिक जो है अभिग्रहण, वर्बल रिसीविंग है, उसमें क्या है, भागीदारी निष्क्रिय मानी जाती है अधिगमकर्ता की। जैसे वर्बल रिसीविंग का क्या मतलब है, कोई टीचर एक लेक्चर दे रहा है, बच्चा सिर्फ क्या कर रहा है, सुन रहा है, वर्बल रिसीविंग हो रही है, तो वहां पर अधिगमकर्ता की सहभागिता जो है निष्क्रिय मानी जाएगी, वो एक्टिव लर्नर नहीं माना जाएगा उस टाइम पे। बाकी ये सब गलत हो जाएंगे। यदि सक्रिय होगा तो ये तीनों सही हो जाएंगे और ये गलत हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास सार्थक अधिगम को बढ़ावा देता है। जो सार्थक अधिगम का मतलब क्या हुआ? मीनिंगफुल लर्निंग को कौन सा है जो बढ़ावा देता है? शारीरिक दंड, सहकारी अधिगम का वातावरण, सतत व्यापक मूल्यांकन, स्थिर तुलनात्मक मूल्यांकन। तो ये जो पनिशमेंट है ये तो पहले ही गलत हो गया, पहला वाला ऑप्शन। और जो है इसमें स्थिर तुलनात्मक मूल्यांकन, कंस्टेंट नहीं होता इसमें तुलनात्मक इवैल्यूएशन। तो बचे कौन से हमारे? दूसरा और तीसरा। इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर टू है ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा कि सार्थक अधिगम को बढ़ावा कौन देता है? सहकारी अधिगम का वातावरण, कोऑपरेटिव जहाँ पर एक दूसरे का सहयोग मिलता है, और सतत व्यापक मूल्यांकन, कंटिन्यूअस एंड कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन। बढ़ते हैं आज की वीडियो के अगले प्रश्न की ओर। तो अधिगम के प्रभावी होने के लिए लक्ष्यों के संदर्भ में अर्थपूर्ण होना चाहिए। For learning to be effective the goals must be meaningful in term of. तो अर्थपूर्ण कैसे लिए होना चाहिए? शिक्षार्थी की आवश्यकता और उद्देश्य के संदर्भ में, पाठ्यक्रम के संदर्भ में, विद्यालय का मानक या शामिल बौद्धिक विचार। तो इसका जो सही उत्तर है वह शिक्षार्थी की आवश्यकता और उद्देश्य के संदर्भ में अधिगम क्या होना चाहिए? अर्थपूर्ण होना चाहिए। अधिगम का जो उद्देश्य होना चाहिए शिक्षार्थी की आवश्यकता और उद्देश्य, क्योंकि हम सिखाने जा रहे हैं विद्यार्थियों को और विद्यार्थी ही केंद्र में होना चाहिए अधिगम में। अगला प्रश्न, कभी-कभी पुरानी चीज़ें नई चीज़ों को सीखना सरल करती हैं, इसका क्या कारण है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सरल भी है, गलती नहीं करनी है बस हमें एग्जाम में, क्योंकि हमें प्रैक्टिस करते रहनी है। Sometimes old things facilitates the learning of new things, the reason is transfer of learning, proactive inhibition, retroactive inhibition या पाइगमिलेशन, पिगमिलियन है, इफेक्ट है। तो पिगमिलियन इफेक्ट या पुनः सक्रिय अवरोध, अग्र सक्रिय। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। तो अधिगम का जो स्थानांतरण होता है वही नई चीज़ों को सीखना सरल बनाता है। कभी-कभी पुरानी चीज़ें नई चीज़ों को सीखना सरल करती है। सिर्फ उसी तरह है जैसे पुराने अनुभवों को जोड़ना नए अनुभवों से अधिगम कहलाता है, यही अधिगम का स्थानांतरण भी होता है। मनोवैज्ञानिक पहलू जो अधिगम को प्रभावित करता है, psychological aspect that affect learning, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है लेवल ऑफ एस्पिरेशन, आकांक्षा का स्तर कहते हैं। मनोवैज्ञानिक पहलू जो अधिगम को प्रभावित करता है आकांक्षा का स्तर, जो एक्सपेक्टेशन है यहाँ पर, तो वही प्रभावित करता है अधिगम को। लैंगिक अंतर, परिपक्वता, शारीरिक स्वास्थ्य उतना प्रभावित नहीं करती है जितना क्या प्रभावित करती है आकांक्षा का स्तर।
आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न और बहुत ही इंपॉर्टेंट, संज्ञानात्मक विकास और अधिगम का मुख्य निर्धारक क्या है? आपको बताना है कि is the main determinant of cognitive development and learning, मूल्य, विश्वास, सिद्धांत या संस्कृति। तो संस्कृति हमेशा ही संज्ञानात्मक विकास या फिर अधिगम का एक मुख्य निर्धारक होता है कि जिस जैसी संस्कृति होगी, जिस तरह की संस्कृति में, कल्चर में बच्चा रह रहा है, और वही डिपेंड करेगा कि उसका अधिगम किस लेवल का और किस तरह का होगा। तो आज की यहीं तक वीडियो थी, वीडियो का ये आखिरी प्रश्न था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको कुछ नए क्वेश्चन सीखने को मिले होंगे, है ना, और आपको पुराना रिवीजन जो भी आपने पढ़ा है उसका रिवीजन हुआ होगा। तो ज़रूर हमें कमेंट में बताइए बताइए कि कैसी लगी वीडियो। आगे भी हम इसी तरह की वीडियोस ला, लाते रहेंगे और आपकी तैयारी में कुछ हेल्प करते रहेंगे। So thank you so much for watching this video.